दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh को लेकर Supreme Court की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि parambir singh के खिलाफ में कई एक्सटॉर्शन के केस दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद मुंबई पुलिस की तरफ से अब जो है parambir singh को भगोड़ा घोषित कर दिया गया है और उसके खिलाफ में कार्रवाई करने की बात की जा रही है। और कोर्ट के द्वारा भी फैसला सुना दिया गया है कि तीस दिन के अंदर अंदर अगर parambir singh हाजिर नहीं होते हैं तो parambir singh की जो प्रॉपर्टी है उसको अटैच कर लिया जाए, उसको जो है जब्त कर लिया जाए। यही नहीं, अब इन सब चीज़ों को देखते हुए जो parambir singh हैं उनके वकील के द्वारा Supreme Court में एक याचिका दाखिल की गई थी, जहां पर उनके द्वारा प्रोटेक्शन मांगा गया था। इस पर जो है आज जो है Supreme Court में सुनवाई होनी थी, लेकिन Supreme Court के जज ने सीधा सीधा इस केस पे सुनवाई करने से ही मना कर दिया। उनके द्वारा सीधा सीधा बोला गया है कि अगर कोई चाहता है कि वो देश से बाहर बैठकर ये कोशिश करेगा कि उसको जो है प्रोटेक्शन दी जाएगी तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जब तक parambir singh जो है सामने नहीं आ जाते हैं तब तक parambir singh के केस पे कोई भी सुनवाई नहीं होगी और उनके ऊपर जो भी कार्रवाई होनी है वो लगातार होती ही रहेगी। साथ में Supreme Court द्वारा ये भी बोला गया है कि अगर parambir singh के हिसाब से कोई फैसला दे दिया जाएगा तो हो सकता है parambir singh सामने आ सकते हैं, लेकिन अगर परम, parambir singh के खिलाफ में कोई फैसला सुनाया जाएगा Supreme Court के द्वारा तो parambir singh जो है वो देश छोड़कर भागे हैं, दोबारा वापस नहीं आएंगे। इसीलिए हम इसीलिए हम parambir singh की याचिका पर अभी कोई भी सुनवाई नहीं करेंगे।